So hello and welcome everyone to our YouTube channel Formula Machine. तो कैसे हैं आप लोग? आई होप सभी अच्छे होंगे। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं IIT Madras के न्यू hybrid course के बारे में, जो कि आपका अभी न्यूली लॉन्च्ड हुआ है। ओके, तो ये course आपका बेसिकली होने वाला है वाटर लिटरेसी के ऊपर। तो इस वीडियो में हम यही सब सारी चीज़ें देखेंगे कि ये course किस चीज़ का है, इसकी Eligibility क्या है, इसकी फीस क्या है, इसकी ड्यूरेशन क्या है, ओके, और आपका ये इसका मोड क्या होने वाला है, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो फर्स्टली मैं आपको बता देता हूँ कि आपका बेसिकली course है किस चीज़ का। ओके, यहाँ पे सिंपली इन्होंने लिखा है the course will teach you about water quality and its impact on human health. तो बेसिकली आपका ये पूरा course होने वाला है कि Water Quality के ऊपर आप Water Quality को कैसे डेटाबेस कर सकते हैं, ओके, उसकी इम्पैक्ट क्या होती है ह्यूमन हेल्थ पे, सारा मतलब आपका पूरा ये आपको वाटर के quality के ऊपर ही पूरा ये आपका course होने वाला है। ओके, तो चलिए सीधे चल के हम देख लेते हैं इसकी ड्यूरेशन क्या है, ओके, और इसकी Eligibility, फीस और मोड इसका क्या क्या है। मोड तो आपको पता ही है कि hybrid है, बट इसकी Eligibility, फीस और ड्यूरेशन की बात हम एक बार कर लेते हैं। ओके, तो हम यहाँ पे अगर आते हैं तो आपकी यहाँ पे मैं पहले आपको बता दूं लास्ट डेट ऑफ रजिस्ट्रेशन जो है इसकी एटीन्थ ऑफ जैन है। ओके, और इसका ड्यूरेशन जो होने वाला है आपका ये फोर मंथ्स का course होने वाला है। सेशन की आपकी टाइमिंग होने वाली है Monday, Tuesday and Wednesday. Okay, देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आपका ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ का ये आपका course आने वाला है। अगर आपको परचेस करना है तो आप यहाँ पे जाके इसको परचेस कर सकते हैं। ओके, तो ये मैं इसकी Eligibility की बात कर देता हूँ, कौन-कौन इसमें एलिजिबल है अप्लाई करने के लिए। यहाँ पे साफ-साफ इन्होंने Eligibility में लिखा है participant must have background in science at some stage in academic preparation. और आपको यहाँ पे final ईयर अगर आप बीई बीटेक में अपने M E M tech M S C M A P H D, okay, अगर आप किसी भी इक्विवेलेंट स्टूडेंट्स हैं इन सब में, अगर आप final ईयर के इक्विवेलेंट स्टूडेंट, ये भी आप देख लीजिएगा final ईयर के, ओके, तो आप इन सब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप बी एस स्टूडेंट हैं देन आप इसके लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। ओके, आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन और प्रैक्टिकल की फीस। और यहाँ पे एक और मैं चीज़ आपको बताता हूँ, ये आपका hybrid course है तो आपकी क्लासेस ऑनलाइन होंगी, बट आपके practicals जो हैं वो आपके ऑफलाइन होने वाले हैं। ओके, तो आपको डायरेक्ट फी पे करनी होगी फाइव हंड्रेड। ओके, बट यहाँ पे आपकी प्रैक्टिकल की फीस इलेवन हंड्रेड एट्टी रुपीज़ हो जाएगी। ओके, अगर आप प्रैक्टिकल करने जाएंगे IIT Madras में तो आपकी इलेवन हंड्रेड एट्टी रुपीज़ प्रैक्टिकल की अलग से फीस लगने वाली है। ओके, आई थिंक आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। Course की ड्यूरेशन मैंने आपको बताई दी कि फोर मंथ्स का आपका course होने वाला है। फीस मैंने आपको स्ट्रक्चर बताई दिया, आपका फीस स्ट्रक्चर आपका यहाँ पे फाइव हंड्रेड प्लस इलेवन हंड्रेड एट्टी होने वाला है। आपका ये hybrid मोड का course है। ओके, और ये course के बारे में आपको बता ही दिया, hybrid course on water quality and approach to people's water data. Okay, ये वाटर के बारे में बेसिकली ये course होने वाला है। ओके, तो अगर आपको ये course करना है तो आप इसके लिए कर सकते हैं, क्योंकि इसकी आपको certificate भी प्रोवाइड किया जाएगा। ओके, तो आई थिंक आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। क्लासेस मैंने आपको बता ही दिया, कमेंसमेंट इसका ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जैन से स्टार्ट हो जाएगा ये course, थर्टी ऑफ अप्रैल को ये course खत्म हो जाएगा। ओके, तो आई थिंक आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर आपको अभी भी कोई डाउट आता है तो आप आके कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पे उसका आंसर कर दूंगा। और अगर आप ये course करना चाह रहे हैं तो आपको ये course करना ही करना चाहिए, क्योंकि आपके रेज्यूम को एक अच्छा खासा ये बूस्टअप देने वाला है course. ओके, तो आई थिंक आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में आके मुझसे पूछ लीजिएगा, मैं वहाँ पे उसका आंसर कर दूंगा। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.